वैसे बीजेपी पार्टी जो है हमेशा परिवारवाद के खिलाफ बोलते रही है और हमेशा से हमेशा इस पे तंज कसते रही है, लेकिन अभी जिस प्रकार झारखंड में विधानसभा चुनाव चल रहा है, इसके बीच उन्होंने परिवारवाद को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया है। मैं उन विधानसभा की बात करूंगा, मैं उनके बारे में बात करूंगा जो परिवारवाद का कहीं ना कहीं आरोप लगते रहता है और इसमें बीजेपी भी बढ़ावा दिया है। आइए हम बात करते हैं कि ऐसा कौन-कौन है जिनको परिवारवाद का टैग उसमें लग चुका है और ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। तो आपको बता दें कि बीजेपी हमेशा से हमेशा परिवारवाद के खिलाफ बोलते रही है और यदि वो ऐसा काम करती है तो आरोप और प्रत्यारोप का बाजार गर्म होना तो लाजमी है। बात करते हैं रघुवर दास जी की जो बहू है पूर्णिमा साहू जी, यानी ससुर और बहू जी का रिश्ता है। अब बताइए जो परिवारवाद वाले बोलते हैं तो यहाँ परिवारवाद है या नहीं? ये इंडिया गठबंधन की तरफ से भी आरोप प्रत्यारोप चल रहा है और जनता भी आरोप प्रत्यारोप कर रही है, क्योंकि जो परिवारवाद के खिलाफ बोलती है आज वही उसी को सपोर्ट कर रही है। आगे बढ़ते हैं, चंपई सोरेन का बेटा बाबूलाल सोरेन, मतलब उसका बेटा जी को टिकट दिया गया है। ये परिवारवाद नहीं है या क्या है, आप कमेंट बॉक्स का जरूर बताइएगा। अब आगे बढ़ते हैं, मीरा मुंडा, मीरा मुंडा की जो है अर्जुन मुंडा की पत्नी है। और आगे बढ़ते हैं, गीता कोड़ा जो कि मधु कोड़ा की वाइफ है। आगे बढ़ते हैं, अमित मंडल जो कि रघुनंदन मंडल जो है उनके पिता पुत्र का रिश्ता है। आगे बढ़ते हैं, रोशन लाल चौधरी, सीपी चौधरी, सुनीता चौधरी, सुदेश महतो, यानी भाई भाई और भाभी भतीजा का रिश्ता है। एक ही परिवार से चार लोग हैं राजनीतिक में और सभी को टिकट मिला है। ये गौर करने वाली बात है। मतलब इतना प्रत्यारोप आरोप का बाजार गर्म इस वजह से क्योंकि बीजेपी हमेशा से हमेशा परिवारवाद के खिलाफ बोलते रही है और तब जाकर के ऐसा वो कदम उठाती है, ऐसा फैसला लेती है, तो सवाल तो उठना तय है। आगे बात करते हैं, अरुण उरांव और गीता श्री उरांव पति पत्नी का रिश्ता है, यानी एक ही परिवार में दो लोगों को टिकट दिया गया है। वाई, क्यों, ये सवाल आ रहा है, जनता उठा रही है लगातार। आगे बात करते हैं, भानु प्रताप शाही और हेमंत प्रताप शाही दोनों पिता पुत्र हैं। और बात करें पुष्पा देवी, मनोज कुमार दोनों पति पत्नी हैं, मतलब एक ही घर से जो है दो लोगों को टिकट दिया जा रहा है, तीन लोगों को टिकट दिया जा रहा है। आगे बात करें आलोक कुमार चौरसिया और अनिल चौरसिया दोनों पिता पुत्र हैं, मतलब एक ही घर से जो है बाप बेटे जो को मतलब जो है अब वो कहते हैं ना राजतंत्र, उसी टाइप में जो है वंशानुगत यहाँ टिकट दिया जा रहा है। और ये एक सीट के लिए बात नहीं हो रहा है, मैंने जितना भी लिस्ट बताया और भी लिस्ट में नाम है। आगे बात करते हैं, उज्जवल दास, उपेंद्र नाथ दास, जो कि इनको उज्जवल दास को सिमरिया विधानसभा से टिकट दिया गया है और उपेंद्र नाथ दास के बेटे हैं। अब बताइए कि बेटा भी, बाप भी विधायक था और बेटा भी विधायक के लिए टिकट दिया गया। हाँ, ऐसा कह सकते हैं कि टिकट लेना गलत बात नहीं है, लेकिन मतलब समझिए कि अगर उसके बेटा जो है योग्य है तो टिकट मिल रहा है, ये गलत बात नहीं है, लेकिन परिवारवाद के आरोप में बीजेपी भी इसके खिलाफ बहुत सारा भाषण में आप सुने होंगे कि अगर बेटा बाप का बेटा टिकट मिल रहा है तो भी काफी आरोप प्रत्यारोप लगाते रहती। इसी को देखते हुए ये आरोप और प्रत्यारोप का बाजार गर्म है। आगे बात करते हैं शत्रुघ्न महतो, ढुल्लू महतो दोनों भाई भाई है, आप सभी को पता होगा ढुल्लू महतो से सांसद है वर्तमान में, उनको शत्रुघ्न महतो को टिकट मिला है विधानसभा के लिए बीजेपी की तरफ से। और ये जो है लिस्ट और भी लंबा है, खैर पूरा लिस्ट के बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, आप इतना में समझ गए होंगे कि बीजेपी आखिर किस प्रकार जो है परिवारवाद को बढ़ावा दे रही है। हालांकि बीजेपी हमेशा से हमेशा विपक्ष पर वार करते रही है बीजेपी परिवारवाद को लेकर के, चाहे वो jmm की बात करें, चाहे वो सपा की बात करें, चाहे वो आरजेडी की बात करें, चाहे वो बात करें कांग्रेस का ही, लेकिन लगातार वार करते रहती है। तब अब पता चल रहा है कि झारखंड में वो खुद परिवारवाद को बढ़ावा दे रहे हैं और इस प्रकार जो है अब उन पे सवाल उठने लग गए हैं। तो खैर ये सबको लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया, क्या बीजेपी दोहरा नीति पर काम कर रही है? अब प्रत्यारोप कुछ और लगाती है, जब उस पर आरोप लगता है तो शायद हम इस प्रकार बोल रहे हैं तो लोग बोल रहे हैं शायद फंडेड भी हो सकता है, ऐसा भी लोग प्रत्यारोप आरोप लगा सकते हैं। लेकिन ये बात सही है, हम डाल देंगे लिस्ट, देख लीजिएगा, खुद पढ़ लीजिएगा, स्क्रीन पर लगा देंगे। तो ये सब के बारे में आप क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा।